अगला प्रश्न है, समांतर श्रेणी का योगफल ज्ञात कीजिए। इसमें पहला प्रश्न है, तीन धन आठ धन तेरह धन अट्ठारह, ये बीस पदों तक ज्ञात करना है। चलिए इसे हल करते हैं। समांतर श्रेणी के n पदों का योगफल आपने पढ़ा हुआ है, S n equal to n by two a plus L और S n equal to n by two two a plus n minus one into d. तो उसका हम उपयोग करेंगे और इसके पहले जो दिया गया है वो है समांतर श्रेणी। तो समांतर श्रेणी जो है ये है तीन आठ तेरह अट्ठारह इत्यादि। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि प्रथम पद जो है ये तीन है, सार्वंतर डी का मान दूसरे में पहले पद को घटा देंगे तो आठ ऋण तीन करेंगे तो मिल जाएगा आपको पाँच। और फिर हमें ज्ञात करना है एस ट्वेंटी, बीस पदों का योगफल। तो आपको पता है कि S n equal to n by two, two a plus n minus one into d, इस सूत्र का हम उपयोग करेंगे। एन के स्थान पर हम लिखेंगे ट्वेंटी या बीस, तो ये मिल जाएगा ट्वेंटी अपॉन टू, फिर टू इंटू ए और ए का मान है थ्री, फिर एन, एन यहाँ पर ट्वेंटी और डी का मान है फाइव। सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा ट्वेंटी बाई टू करेंगे तो मिल जाएगा टेन, थ्री इंटू टू करेंगे मिल जाएगा सिक्स, और ट्वेंटी माइनस वन करेंगे मिल जाएगा नाइनटीन। नाइनटीन और फाइव से गुणा करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा नाइन्टी फाइव। इसको सॉल्व करेंगे तो ये मिल जाएगा वन ज़ीरो वन और टेन मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा वन ज़ीरो वन ज़ीरो। तो ये है उत्तर जो हमें ज्ञात करना था। इसमें दूसरा प्रश्न है zero point seven plus zero point seven one plus zero point seven two, इस तरीके से इसके सौ पदों का योगफल हमें ज्ञात करना है। तो चलिए इसे हल करते हैं। पिछले प्रश्न की बात ही हम लिखेंगे कि दिया है समांतर श्रेणी, ये है 0.7 और इसको हम सेवन ज़ीरो लिख सकते हैं, फिर 0.71, फिर 0.72 इत्यादि। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि इसका जो प्रथम पद है ये 0.70 है और सार्वंतर d का मान 0.71 माइनस 0.70, सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा 0.01। अब n पदों का योगफल समांतर श्रेणी के लिए ये n by two, two a plus n minus one into d, इस सूत्र का हम उपयोग करेंगे।
एन के स्थान पर हमें लिखना है 100 या 100, क्योंकि 100 पदों का योगफल हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा S hundred equal to hundred upon two और फिर टू इंटू ए, और ए का मान है ज़ीरो पॉइंट सेवन ज़ीरो, फिर plus N that is hundred minus one और डी का मान है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा 50। और देखिए पहले अगर आप 70 में ट्वेंटी सेवेंटी में टू का मल्टीप्लाई करें तो मिल जाएगा 140। दशमलव के बाद यहाँ पर दो स्थान तक संख्याएं, तो यहाँ पर एक और दो, दो स्थान के बाद में पीछे से आप दशमलव लगा देंगे। फिर इसी तरीके से इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा 99, और 99 से ज़ीरो डॉट ज़ीरो दशमलव ज़ीरो एक, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा 99 और दशमलव के दो स्थान तक, मतलब यहाँ पर आप शून्य लगाएंगे और फिर ये आपको मिल जाएगा 0.99। इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा 50 इंटू टू पॉइंट थ्री नाइन और, और आगे अब जब इसे आप हल करेंगे तो मिल जाएगा वन हंड्रेड नाइनटीन दशमलव फाइव ज़ीरो। तो ये यही हमें ज्ञात करना था कि इस समांतर श्रेणी के 100 पदों का योगफल क्या है। अब इसमें तीसरा प्रश्न है, 100 और 1000 के बीच ऐसी सभी प्राकृत संख्याओं का जो 9 से पूरी तरह विभक्त हो जाए योगफल ज्ञात कीजिए। तो 100 से 1000 के बीच में, अर्थात 100 से 1000 के बीच में जितनी संख्याएं 9 से विभाजित होती है, पहले हम उन संख्याओं को लिखेंगे। अब चूंकि ये 9 से ही विभाजित हो रही है या किसी एक निश्चित संख्या से विभाजित हो रही है तो हमें समांतर श्रेणी के पद मिलेंगे। तो इसे हल करने के पहले हम थोड़ा सा वर्कआउट करते हैं। वो ये कि 9 से विभाजित होने वाली एक संख्या जो है ये 99 है। 99 में जब हम 9 जोड़ेंगे तब अगली संख्या हमें मिलेगी 108, जो कि 100 से बड़ी है और 100 से 1000 के बीच में है। तो हमें पहली संख्या मिल गई जो कि 100 से 1000 के बीच में है। अब अगली संख्या तब प्राप्त होगी जब 108 में आप 9 को जोड़ देंगे तो ये आपको मिलेगा 117, और फिर 117 में आप फिर 9 को जोड़ देंगे तो आपको अगला पद मिल जाएगा 126। तो इस तरीके से ये समांतर श्रेणी के पद हमें मिल रहे हैं। तो अब हम आगे लिखेंगे कि अभिष्ट समांतर श्रेणी जो है ये है 108 या 108, फिर 117, फिर 126 और अंत में जो आपको पद प्राप्त हो रहा है ये 999 होगा। 1000 से छोटी जो संख्या है वो 999 है, जो कि 9 से भाग जाती है। तो इस तरीके से हम इसमें प्रथम पद लिख सकते हैं कि ये 108 है। डी का मान दूसरे पद में पहला पद घटा दीजिए, 117 ऋण 108, या फिर यहाँ पर हमने देखा कि इसमें 9 का योग कर रहे हैं तभी हमें अगला पद मिल रहा है। तो इस तरीके से सर्वांतर जो होगा ये इसका मान 9 होगा। अंतिम पद जो है ये 999 है। अब आपने ये पढ़ा हुआ है कि L equal to A plus N minus one into D, ये अंतिम पद का सूत्र होता है या फिर एनवा पद का सूत्र होता है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर पहले मान रख देते हैं। ए का मान है 108, एन का मान हमें ज्ञात करना है, डी का मान है 9 और एल जो है ये 999 है। आगे सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा 108 plus nine N minus nine equal to nine nine nine. आगे जब सरल करेंगे तो मिल जाएगा nine N equal to nine hundred. तो इस तरीके से आपको मिल जाएगा n equal to nine hundred upon nine that is hundred. तो इस समांतर श्रेणी में पदों की जो संख्या है ये हमें मिल गई, जो कि 100 है। अब समांतर श्रेणी के n पदों का योगफल जब आपको प्रथम पद और अंतिम पद पता हो, ये होता है n by two A plus L. तो इस सूत्र का उपयोग करेंगे और हम निकालेंगे S hundred equal to N के स्थान पर आप रखेंगे हंड्रेड, ए ये है 108 और एल का मान है 999। तो इसे जब आप हल करेंगे तो ये मिल जाएगा आपको 50 और आगे मिल जाएगा 1107। तो इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा 55,350 और यही उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न है, दो और सौ के बीच उन सभी विषम पूर्णांकों का योगफल ज्ञात कीजिए जो तीन से विभाजित है। तो इस प्रकार की संख्या ज्ञात करने के लिए पहले हमें तीन से विभाजित संख्याओं के गुणज प्राप्त करने होंगे और उससे हमें समांतर श्रेणी मिल जाएगा और फिर उन सभी संख्याओं का हमें योगफल प्राप्त करना होगा। तो चलिए हल करते हैं। दो से सौ के बीच तीन के गुणज पहले हम लिख लेते हैं। ये मिलेगा तीन, छः, नौ, बारह, आगे मिल जाएगा आपको पंद्रह और ये अंत में आपको मिल जाएगा निन्यानवे।
ये तो आपको तीन के गुणज मिल गई, लेकिन कहा गया है कि वो सारी संख्याएँ विषम संख्याएँ होनी चाहिए। तो अगर आप इसके क्रम को ध्यान दें तो पहली संख्या विषम है, फिर दूसरी संख्या जो है ये सम है, फिर ये पद विषम है और फिर अगला पद ये पद विषम है और फिर अगला पद फिर से सम है। इसका मतलब ये कि अल्टरनेट ऑर्डर पे एक के बाद एक अंतर में सम और विषम संख्याएँ इस प्रकार से अरेंज है, विषम सम विषम सम इस तरीके से। तो इसमें हमें जो विषम संख्याएँ चाहिए तो इस तरीके से हम लिखेंगे कि ये जो अभिष्ट श्रेणी है ये है तीन नौ, तीन के बाद में नौ और नौ के बाद में फिर पंद्रह और अंत में निन्यानवे मिलेगा, जो कि समांतर श्रेणी है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्रथम पद तीन, सार्वंतर डी का मान नौ में तीन घटा देंगे मिल जाएगा छः, और इस तरीके से इसका अंतिम पद है निन्यानवे। तो आपने ये पढ़ा हुआ है कि L equal to A plus N minus one into D, तो इस सूत्र का हम उपयोग करते हैं। राइट में जो पद है उसे मैं पहले लेफ्ट में लिख रहा हूँ। ए का मान है तीन, एन का मान हमें ज्ञात करना है और डी का मान है छः, और ये एल नाइन्टी नाइन के बराबर है। तो ये आगे हल करेंगे तो मिल जाएगा three plus six N minus six equal to ninety nine, या फिर six N minus three equal to ninety nine. आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा six N equal to ninety nine plus three, ये मिल जाएगा आपको वन ज़ीरो टू। तो इस तरीके से आपको मिल जाएगा N equal to one zero two divided by six, solve करेंगे तो मिल जाएगा सेवनटीन। तो एन का मान आपको मिल चुका है सेवनटीन। अब इसके सत्रह पदों का योगफल हमें ज्ञात करना है। तो आपने ये पढ़ा हुआ है कि N by S N equal to N by two A plus L. हमें प्रथम पद पता है, अंतिम पद पता है और पदों की संख्या ये ज्ञात है। तो इस तरीके से आप लिखेंगे S seventeen equal to seventeen upon two और ए का मान है तीन और एल का मान है निन्यानवे। तो इस तरीके से मिल जाएगा सेवनटीन सत्रह बटे दो और ये गुना एक सौ दो। अब इसे आप सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा एट हंड्रेड सिक्सटी सेवन और यही आपको ज्ञात करना था। तो अगला प्रश्न है पांचवा प्रश्न, श्रेणी श्रेणी चौवन इक्यावन अड़तालीस इस तरीके से पदों का योगफल है कि कितने पद लिए जाएं कि योगफल 513 हो। दो उत्तरों की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर दो उत्तरों की व्याख्या कीजिए ऐसा लिखा गया, इसका मतलब ये कि आपको जो पदों की संख्या है वो दो मिलने वाली है। चलिए प्रश्न को हल करते हैं। समांतर श्रेणी के पदों का योगफल 513 है, तो हम लिखेंगे कि माना समांतर श्रेणी के n पदों का योगफल, ये जो है ये 513 है। तो आपने ये पढ़ा हुआ है कि S n equal to n by two two a plus n minus one into d. मान रख देते हैं एन बाई टू, एन का मान हमें ज्ञात करना है, टू इंटू ए, तो यहाँ पर जो समांतर श्रेणी दी गई है इसका प्रथम पद है चौवन, फिर n minus one into d, तो इक्यावन में यदि आप चौवन को घटाएंगे तो मिल जाएगा ऋण तीन, ये सार्वंतर का मान है और ये बराबर है 513 के। इसे जब हल करेंगे तो मिल जाएगा एन बाई टू और दो और चौवन का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा 108, फिर इससे गुणा करेंगे तो मिल जाएगा ऋण तीन एन और ऋण और ऋण धन तीन बराबर 513। तो इसे सरल करेंगे तो मिल जाएगा एन 108 और तीन को जोड़ दीजिए 111, फिर ये ऋण तीन एन और इस दो को हम पक्षांतर कर रहे हैं, 513 से उसका गुणा कर रहे हैं, तो ये मिल जाएगा 1026, 1026। अब एन को अंदर गुणा कर दीजिए तो मिल जाएगा 111 एन ऋण तीन एन का वर्ग और बराबर ये 1026। ये एन में एक वर्ग समीकरण है तो ये थ्री एन स्क्वायर और ये इलेवन एन को राइट साइड पर शिफ्ट कर लेते हैं और इस तरीके से हमें मिलेगा थ्री एन स्क्वायर माइनस एक हज़ार माइनस एक सौ ग्यारह एन और ये धन एक हज़ार छब्बीस इक्वल टू ज़ीरो। तो ये आपको जो मिल रहा है वर्ग समीकरण है। प्रत्येक पद को हम तीन से विभाजित कर सकते हैं, तो तीन से यदि आप विभाजित करें या तीन कॉमन लें तो मिल जाएगा ये एन स्क्वायर और फिर minus thirty seven n plus three hundred forty two equal to zero. तो ये तो चूंकि एक संख्या है, इसका मतलब ये कि अंदर में जो पद है n square minus thirty seven n plus three forty two, इसका मान शून्य के बराबर होगा। ये वर्ग समीकरण है, इसे आप सूत्र विधि से भी हल कर सकते हैं और मध्य पद को विभक्त करके भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि ये एन स्क्वायर है और ये थ्री फोर्टी टू है, तो इन दोनों का इसका गुणांक और इसको गुणा करेंगे तो मिलेगा थ्री फोर्टी टू। तो थ्री फोर्टी टू को हमें इस तरीके से दो अलग-अलग संख्याओं के रूप में लिखना है, जिसको जोड़ने या घटाने पर माइनस थर्टी सेवन और गुणा करने पर थ्री फोर्टी टू मिलना चाहिए। तो ये संख्या है नाइनटीन और एटीन, अट्ठारह और उन्नीस। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं nine square minus nineteen n minus eighteen n plus three forty two equal to zero.
तो यहाँ से जब आप n को प्रथम दो पद से n common लोगे तो मिल जाएगा n minus nineteen और फिर minus eighteen n minus nineteen equal to zero. दोनों पदों से यदि आप n minus nineteen को कॉमन लें तो मिलेगा n minus eighteen equal to zero. दो पदों का गुणनफल शून्य है तो दोनों पद अलग अलग शून्य हो सकते हैं। तो यहाँ से मिल जाएगा n minus nineteen equal to zero या फिर n minus eighteen equal to zero. तो यहाँ से मिल रहा है n equal to nineteen और यहाँ से मिल रहा है n equal to eighteen. तो यहाँ पर हमें दो पद मिल रहे हैं और प्रश्न में यही कहा गया है कि दो उत्तरों की व्याख्या कीजिए। ये तभी संभव है जब आने वाला अगला पद का मान शून्य हो। तो आगे हम लिखेंगे दो उत्तरों की व्याख्या। तो यह तभी संभव है जब हम, जब हमें मिलेगा कि यहाँ जो उन्नीसवां पद है यह शून्य है और ये उन्नीसवां पद हम ज्ञात कर लेते हैं। टी नाइनटीन इक्वल टू मिलेगा A plus eighteen D, A का मान चौवन है और फिर ये अट्ठारह और डी का मान ऋण तीन है, मिल जाएगा चौवन ऋण चौवन बराबर शून्य। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है कि जो टी नाइनटीन है ये शून्य है और यही एक कारण है कि यहाँ पर एन का मान अट्ठारह और उन्नीस मिल रहा है। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं कि एस एटीन अठारह पदों का योगफल और उसके उन्नीसवें पदों के योगफल के बराबर है। तो छठवां प्रश्न दिया गया है, यदि किसी समांतर श्रेणी के एन पदों का योगफल three n square plus three n है तो श्रेणी का आरवां पद ज्ञात कीजिए। समांतर श्रेणी के एन पदों का योगफल दिया गया है, यदि इसमें एन के स्थान पर एक रखें तो हमें मिलेगा एक पदों का योगफल, अर्थात पहला पद हमें मिल जाएगा। यदि एन इक्वल टू हम टू रखेंगे तो हमें प्रथम दो पदों का योगफल मिलेगा और इसमें यदि हम पहले पद को घटा दें तो हमें दूसरा पद मिल जाएगा। तो इस तरीके से हम इस प्रश्न को हल करेंगे।
दिया है एस एन एन पदों का योगफल जो three n square plus three n है। तो यहाँ से एन इक्वल टू वन रखने पर आपको मिलेगा एस वन। एस वन का मतलब है प्रथम पद, या फिर एस वन, या चूंकि यहाँ पर यह प्रथम पद है तो ये प्रथम पदों का योगफल प्रथम पद के बराबर ही होगा। तो मान लेते हैं कि ये टी वन है, एन इक्वल टू वन रखेंगे तो मिल जाएगा थ्री इंटू वन का square plus three into one, तो ये थ्री प्लस थ्री मिल जाएगा आपको सिक्स। तो इसका मतलब ये कि जो प्रथम पद है ये आपको इसका मान मिल गया है छः। एन बराबर टू रखने पर आपको मिलेगा एस टू, और एस टू का मतलब है प्रथम पद और द्वितीय पद का योगफल। तो थ्री इंटू एन के स्थान पर आप टू रखेंगे, ये टू का square plus three into two, solve करेंगे तो मिल जाएगा दो का घात दो करेंगे मिलेगा चार, चार और तीन का गुणा करेंगे मिलेगा बारह, बारह और तीन और दो का गुणा करेंगे मिलेगा छः, ऐड करने पे मिल जाएगा आपको अट्ठारह। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको T one plus T two मिल गया है अट्ठारह, T one plus T two equal to eighteen. T one का मान छः है, यहाँ पर आप रख दीजिए छः धन टी टू बराबर अट्ठारह, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा टी टू बराबर अट्ठारह ऋण छः मिल जाएगा बारह। तो इसका मतलब ये कि इसका जो द्वितीय पद है ये आपको बारह मिल चुका है। आप चाहें तो तीसरा पद निकाल सकते हैं, एन बराबर थ्री रखने पर तो मिल जाएगा S three, S three equal to T one plus T two plus T three, तीन पदों का योगफल। थ्री इंटू थ्री का square plus three into three, इसमें हम एन का मान हमने तीन रखा है। इसको जब आप हल करेंगे तो मिल जाएगा तीन तिया नौ तिया सत्ताईस और नौ मिल जाएगा छत्तीस। तो यहाँ से आप T one plus T two का मान आपको अट्ठारह ज्ञात है, तो आप लिखेंगे अट्ठारह, T one plus T two का मान मैं अट्ठारह रख रहा हूँ, plus T three equal to छत्तीस। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा टी थ्री इक्वल टू छत्तीस में अट्ठारह घटाएंगे मिल जाएगा अट्ठारह। तो इसका मतलब ये कि समांतर श्रेणी का समांतर श्रेणी का जो पद है ये मिल चुके हैं छः, बारह, अट्ठारह इत्यादि। तो यहाँ से यदि आप ध्यान दें तो प्रथम पद है छः, डी का मान बारह ऋण छः कर लीजिए या अट्ठारह ऋण बारह कर लीजिए, ये आपको मिल जाएगा छः। आरवां पद ज्ञात करना है तो आरवां पद, तो इसको आप लिखेंगे T R equal to A plus R minus one into D. A का मान है छः, आर माइनस वन और डी का मान है छः। तो सरल करेंगे तो मिल जाएगा छः धन छः आर ऋण छः। तो इस तरीके से आपको मिल गया T R equal to six R, और यही हमें ज्ञात करना था। तो अगला प्रश्न है सातवां प्रश्न, किसी समांतर श्रेणी के P पदों का योग three P square plus four P है। श्रेणी का एनवा पद ज्ञात कीजिए। तो पूर्व प्रश्न की भांति हम यहाँ पर भी यही करेंगे। दिया है एस एन, एन पदों का योगफल, दिया है पी पदों का योगफल, एस पी हो जाएगा three P square plus four P, समीकरण एक। तो समीकरण एक में पी बराबर एक रखने पर तो यहाँ से आपको एस वन मिल जाएगा। एस वन का मतलब है प्रथम पदों का योगफल, मतलब पहला पद T one equal to three into one का square plus four into one, solve करेंगे तो मिल जाएगा सेवन। इसका मतलब ये कि यहाँ पर जो प्रथम पद है इसका मान हमें सात प्राप्त हो चुका है। अब p बराबर टू रखने पर आपको मिल जाएगा S two equal to sum of two terms, दो पदों का योगफल, तो ये मिलेगा T one plus T two equal to three into P के स्थान पर आप टू रख रहे हैं, दो रख रहे हैं, तो यहाँ पे ये दो का वर्ग हो जाएगा, फिर ये चार और फिर पी का मान फिर से दो, दो दूनी चार और चार तिया बारह, बारह और आठ बीस, तो ये आपका T one plus T two है। तो यहाँ से आप ये निकाल सकते हैं कि T one plus T two इसका मान बीस है, टी वन का मान सात है, तो यहाँ से मिल जाएगा टी टू इक्वल टू बीस ऋण सात, तो ये मिल गया टी टू बराबर तेरह। तो दूसरा पद आपको मिल चुका है, ये तेरह है। अब पी इक्वल टू थ्री रखने पर आपको मिल जाएगा S three equal to T one plus T two plus T three equal to three into three का square plus four into three, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस और सत्ताईस और बारह ऐड करेंगे तो मिल जाएगा उनचालीस। तो यहाँ से आपको मिल रहा है T one plus T two plus T three equal to thirty nine और T one plus T two का मान है बीस, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं टी थ्री इक्वल टू उनचालीस में बीस कम कर देंगे, घटा देंगे, तो इस तरीके से आपको मिल रहा है टी थ्री इक्वल टू उन्नीस। तो किसी समांतर श्रेणी को निकालने के लिए या उसका एनवा पद ज्ञात करने के लिए हमें ए और डी का मान ज्ञात होना चाहिए। तो यहाँ पर हमें समांतर श्रेणी के तीन पद मिल चुके हैं, यह है सात, तेरह, उन्नीस इत्यादि। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं ए बराबर सात और डी का मान है तेरह ऋण सात, ये बराबर छः, तो डी का मान आपको मिल गया छः।
तो यहाँ पर आपको एनवा पद ज्ञात करना है, तो ये लिखेंगे T N equal to A plus N minus one into D. A का मान है सात, एन का मान या एनवा पद हमें ज्ञात करना है, इसलिए एन को एन नहीं रहने देंगे और डी का मान है छः। हल करेंगे तो मिल जाएगा सात धन छः एन ऋण छः। तो इस तरीके से इसका एनवा पद आपको मिल रहा है सिक्स एन प्लस वन।